जय हिंद प्यारे बच्चों, welcome to bharatvarsh classes। प्यारे बच्चों, आज हम लोग class5english jcert sunshine textbook में unit 6 the cricket match इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर को करेंगे। तो आप लोग पेंसिल और कॉपी निकाल लीजिए, नोट डाउन कीजिएगा। क्वेश्चन दे रखा है, who comes back from school, school से घर कौन वापस आया, स्कूल से घर वापस कौन आता है। तो इसका आंसर आप लोग लिखेंगे Aman come back from school. Aman school से घर आता है, स्कूल से वापस आता है। ठीक है, ये आपको लिखना है। सेकेंड क्वेश्चन है, how many players are there in the school cricket team, कि स्कूल क्रिकेट टीम में कितने प्लेयर्स थे। तो यहाँ पे जब अमन अपने दादाजी को बता रहा था कि हमारे स्कूल में Cricket Match हो रहा है, तो उस दौरान उसने बताया था कि क्रिकेट टीम में टोटल 11 प्लेयर्स थे और समीर उनके क्रिकेट, स्कूल क्रिकेट टीम का जो कैप्टन है वो समीर है, वो बताया था। तो लिखेंगे there are 11 players in the school cricket team, school cricket team में 11 प्लेयर थे। थर्ड क्वेश्चन यहाँ है, who is the captain of school cricket team, school cricket team का कैप्टन कौन था। तो यहाँ लिखेंगे Sameer is the captain of school cricket team. ठीक है, स्कूल क्रिकेट टीम ये आपको लिखना है। फोर्थ क्वेश्चन यहाँ है बच्चों, why did Aman stay at home, Aman घर में क्यों रुक गया। ठीक है, अमन घर में क्यों रुका हुआ था, तो लिखेंगे Aman stayed at home to take care of his grandfather. Aman घर में रुक गया क्योंकि वह अपने दादाजी की देखभाल करना चाहता था। उसके दादाजी की तबीयत ठीक नहीं थी, उन्हीं की देखभाल करने के लिए वह घर में रुक गया। फिफ्थ क्वेश्चन है, is Aman's mother a teacher और अ डॉक्टर, कि अमन की माँ क्या थी, एक शिक्षक थी एक या फिर एक डॉक्टर थी। इसका आंसर होगा Aman's mother is a teacher, Aman की माँ एक शिक्षक थी। तो यहाँ पे आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, नोट डाउन कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर बी को देखते हैं, choose the correct answer and fill in the blanks. देखिए हर एक क्वेश्चन के 3 ऑप्शन दे रखे हैं, आपको सही ऑप्शन को चूज करना है और यहाँ पे फिल कर देना है। यहाँ दे रखा है Aman comes back from, Aman वापस आया था। कहाँ से वापस आया, स्कूल से, प्लेग्राउंड से या फिर मार्केट से।
स्कूल से वापस आया था। तो स्कूल में टिक लगाओगे इसे और यहाँ पे लिख देंगे स्कूल, ठीक है। इसी का सेकंड क्वेश्चन दे रखा है, Aman stayed at home to, Aman घर में रुक गया था। हेल्प his mother, माँ की मदद करने, लुक आफ्टर his grandpa, अपने दादाजी की देखभाल करने, read read his new book, या नई किताब को पढ़ने के लिए। क्या होगा इसका answer? Look after his grandpa, अपने दादाजी की देखभाल करने के लिए रुक गया था। तो ऐसे टिक लगाएंगे, यहाँ पे लिख देंगे। थर्ड दे रखा है, Aman's mother come back home to, Aman की माँ घर वापस आई, कब आई थी? टू थर्टी, फाइव थर्टी या थ्री थर्टी? दो, दो बजकर तीस मिनट में, पाँच बजकर तीस मिनट में या तीन बजकर तीस मिनट में? तो होगा थ्री थर्टी, इसमें थ्री थर्टी यहाँ लिख देना है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ करते हैं। यहाँ पे देखिए हमें बतलाना है कि यदि हम क्रिकेट खेलना चाहते हैं, to play cricket, to play cricket we need, तो हमें क्या क्या चाहिए? क्रिकेट खेलने के लिए हमें क्या क्या चाहिए? हमें यदि ड्रामा प्ले प्रेजेंट करना है तो उसके लिए क्या क्या चाहिए? स्कूल, यदि हम स्कूल एक ओपन करना चाहते हैं तो स्कूल में क्या क्या चाहिए? यदि हॉस्पिटल, एक हॉस्पिटल बना, एक हॉस्पिटल चलाने के लिए क्या क्या चाहिए? और होटल को रन करने के लिए क्या क्या चाहिए? तो सबसे पहले क्रिकेट के लिए हमें क्या क्या चाहिए? बैट लिखेंगे, बॉल लिखेंगे और प्लेयर्स चाहिए। इसके अलावा विकेट्स और भी वगैरह चीज़ें बहुत सारी चाहिए, लेकिन यहाँ पे थ्री तो दे रखा है, तो बैट, बॉल और प्लेयर्स ये तो चाहिए ही चाहिए। प्रेजेंट अ ड्रामा, एक ड्रामा प्रेजेंट करने के लिए हमें क्या क्या चाहिए? तो देखेंगे आर्टिस्ट, थीम और डायलॉग। आर्टिस्ट चाहिए, थीम चाहिए और डायलॉग चाहिए। टू रन अ स्कूल हमें क्या क्या चाहिए? स्टूडेंट, टीचर एंड बुक्स, ठीक है। To run a hospital we need doctor, nurse, ambulance. To run a hotel we need hotel, land, people. Land इसलिए चाहिए क्योंकि जो बिल्डिंग बनेगी होटल की उसके लिए लैंड चाहिए और पीपल यानी लोग चाहिए। तो यहाँ पे आप लोग इसे नोट कर लीजिए। अगला क्वेश्चन यहाँ दे रखा है, fill in the grid with words given below, कि यहाँ पे देखिए एक यहाँ गेम्स का नाम दिया रखा है और बताया है कि आप कैसे खेलते हो, कहाँ खेलते हो, कितने प्लेयर्स होते हैं।
और इंडोर है या आउटडोर। तो क्रिकेट, क्रिकेट हम लोग किस किस से खेलते हैं? बैट और बॉल से। कहाँ पे खेलते हैं? ग्राउंड पे। कितने प्लेयर्स होते हैं? इलेवन। आउटडोर या इंडोर? आउटडोर यानी बाहर में, इंडोर यानी अंदर, घर के अंदर। कहाँ खेलते हैं? आउटडोर। लूडो, लूडो में हमें चाहिए टोकन और डाइस, ठीक है, एक ठो लूडो बोर्ड भी चाहिए उसके लिए टोकन और डाइस। और कहाँ कहाँ पे खेलते हैं? घर में, होम लिखेंगे। प्लेयर्स कितने होते हैं? फोर। और आउटडोर है या इंडोर? तो ये इंडोर है। फुटबॉल, फुटबॉल में फुटबॉल चाहिए। और कहाँ पे खेलते हैं? ग्राउंड में खेलते हैं। फील्ड भी लिख सकते हो। नंबर्स ऑफ प्लेयर्स, कितने प्लेयर्स होते हैं? इलेवन। आउटडोर और इंडोर, आउटडोर है। चेस, तो चेस चाहिए, चेस बोर्ड और चेस पीस चाहिए। कहाँ पे खेलते हैं? घर में। कितने प्लेयर्स? Two players. आउटडोर या इंडोर? इंडोर। तो ऐसे आप लोग नोट कर लेना है। नेक्स्ट को यहाँ पे तो ये थे क्वेश्चन आंसर यूनिट सिक्स और Cricket Match का। आशा करता हूँ कि आप सभी को समझ में आया होगा। किसी भी क्वेश्चन में डाउट हो कमेंट कीजिएगा। वीडियो को Like,Share जरूर कीजिएगा। bharatvarsh classes पर नए हो तो Subscribe जरूर करना। Thank you.